Hello friend, welcome to Sudha family vlog. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। अभी इस समय होली का त्यौहार है, दो चार दिन में है, तो बहुत सारे लोगों के घर में बनता होगा, ज़्यादातर लोगों के घर में बनता है Mathri, गुजिया, मतलब कई तरह की चीज़ें, बेसन के सेब। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक नए तरीके से Mathri, जिसको आप बनाएंगे तो लोग ज़रूर पूछेंगे कि आपने बनाया है कि बाज़ार से लाई हैं, क्योंकि मैं भी जब बनाती हूँ तो लोग पूछते हैं और जब लोग खाते हैं तो यकीन नहीं करते कि ये घर पे बना हुआ है, बिल्कुल मतलब टेस्ट अलग। तो आपको दिखाती हूँ कुछ इस तरीके से, देखिए चकरी जैसा, और मतलब हल्का मीठा, हल्का तीखा और थोड़ा सा मसाला का फ्लेवर भी इसमें, सब कुछ बहुत मतलब टेस्टी लगता है खाने में, देखने में काफ़ी अच्छा लगता है, लगता नहीं है कि घर पे बना हुआ है, तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी बनता है ये। तो मैं तो बनाती हूँ तो सब लोग पूछते हैं कि आप बनाई हैं या बाहर से मंगवाई हैं, बाज़ार से ख़रीद के मंगवाई हैं। तो ये कैसे बनाते हैं चलिए आपको दिखाते हैं। तो अगर आज की मेरी ये वीडियो पसंद आएगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरी ब्लॉगिंग की वीडियो ज़्यादातर होती है, तो अगर आप मेरे लाइफ के डेली रूटीन देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेगुलर यही रहता है, कभी कदार रेसिपी की वीडियो आती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले एक कटोरी मैदा को लेके, ये ढाई सौ ग्राम मैदा है, मैदा लेके अच्छे से इसको चाल लेंगे। फिर इसमें अजवाइन, मंगरैल और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाले हैं, बिल्कुल थोड़ा सा डाले हैं, उतना ही डालिए। और ये थोड़ा सा ऑयल डाले हैं। मैदा का लगभग पाँचवा भाग या छठा भाग होगा, मतलब पचास ग्राम के लगभग में होगा, चाहे उससे कम ही होगा। ऑयल डाले हैं, रिफाइंड ऑयल, और थोड़ा सा नमक डाल के इसको अभी रख दिए हैं। तब तक इधर मसाला बना लेते हैं, जो मसाला उसमें लगाएंगे मैदे का जब बेलने के बाद लगाएंगे तो उसके लिए ये चीनी पिसा हुआ है, तो थोड़ा सा लाल मिर्चा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला और एक चम्मच ये है चीनी, पिसा हुआ चीनी है, इसको मिला के अभी रख देंगे। और फिर मैदे को अच्छे से इसका डो लगा लेंगे। तो पहले अच्छे से इसका ऑयल और सब कुछ मिला लेंगे। ऑयल जितना डाले हैं मतलब पचास ग्राम होगा लगभग में, पचास ग्राम या उससे थोड़ा कम ही होगा, ढाई सौ ग्राम मैदा है तो। तो अभी चारों तरफ मिलाने के बाद देखिए, अगर इस तरह से पूरा एक लोया बन जाए तो मतलब ऑयल सही है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। इससे कम भी रहता है तो भी ठीक नहीं है, मतलब इतना हो जाना चाहिए कि डो बन जाए। तो अभी मैदे को थोड़ा थोड़ा पानी लेके, इकट्ठे ज़्यादा पानी नहीं डालते, थोड़ा थोड़ा पानी लेके अच्छे से मैदे को लगा लेंगे। और अभी थोड़ा कम भी अगर आप मैदे को वो डो लगाने में थोड़ा कम भी मेहनत किए तो फिर बाद में अभी दस मिनट देखिए छोड़ने के बाद फिर से अच्छे से सेट हो जाता है दस मिनट बाद। तो अभी दस मिनट बाद फिर से इसका डो को थोड़ा सा कड़े हाथ से फिर से एक बार लगा लेंगे। तो अभी हो गया है। फिर अब इसका थोड़ा बड़ा बड़ा लोया लेंगे, तो गोल लोया बना लेंगे। इसका लोया अभी अभी थोड़ा बड़ा रहता है क्योंकि बेल के फिर राउंड राउंड करके करना रहता है, तो इसी तरह से सारे लोया बना लेंगे। अभी पूरा लोया बन गया है। फिर अब इसको बेल लेंगे, एक गोल रोटी के साइज़ का बेल लेंगे। तो अच्छे से इसका स्पीड इसलिए बढ़ा दिए रहते हैं क्योंकि अगर पूरा प्रॉपर जितना समय लगता है उतना दिखाओ तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। तो अभी इसके जो भी ये मसाला बना के रखे थे इसको इस रोटी पे पूरे अच्छे से फैला लेंगे, चारों तरफ अच्छे से फैला लेंगे और बहुत टेस्टी बनता है। वैसे तो आप लोग बाज़ार से अगर लाए होंगे तो खाते ही होंगे, बहुत लोग बनाते भी होंगे, लेकिन एक बार इस तरह से बना के देखिएगा आप लोग, बहुत टेस्टी और बिल्कुल कुछ खास अलग मेहनत नहीं होता है। तो अब इसको रोल कर लेंगे और जैसे मैदे का डो लगाए हैं ऐसे ही लगा के सेम Mathri भी बनाना रहता है। तो फिर इसी तरह से पतले पतले, बिल्कुल पतला पतला काट लेंगे। तो मैदे का जो डो लगाए हैं तो ऐसे ही देखिए कितना चकरी की तरह सुंदर हो गया। अभी जब इसको तलेंगे तो और बड़ा बड़ा हो जाएगा। तो जिस तरह से मैदे का डो लगाए हैं ऐसे ही लगा के और Mathri बनानी रहती है। जो प्लेन Mathri रहती है तो उसमें मैदे का सेम यही रहता है। इसी तरह से अभी पूरे जितना लोया बनाए हैं सबका बना के अच्छे से काट लेंगे फिर। तो आप चाहें तो जो मंगरैल होता है, कोई और कुछ भी बोलते हैं, मुझे नहीं पता इसको क्या बोलते हैं, लेकिन कुछ और भी बोलते हैं, तो उसको चाहे तो आप नहीं भी डालें, चाहे कम मात्रा में भी, भी डाल सकते हैं। जिसको नहीं पसंद तो वो बिल्कुल ना डाले, लेकिन हम लोगों को अच्छा लगता है तो इसलिए डाल दिए हैं। तो इसी तरह से सारे बिल्कुल पतले पतले काट के रख लेंगे। इसी तरह अभी देखिए सारा लगभग बन गया है, ये लास्ट है तो इसको भी बना लेंगे।
सेम जैसे Mathri बनता है वैसे ही मैदा लगाना रहता है, बस केवल इसमें थोड़ा मसाला लगा के इसको रोल कर देना रहता है। अभी पूरा मेरा हो गया है तो अब तलने का काम शुरू करते हैं। तभी गैस को ऑन कर देंगे। इसमें ऑयल पहले से रखे हैं तो अभी देखिए तेल गरम हो गया है। फिर इसमें अच्छे से डाल देंगे, एक एक करके डालेंगे ताकि अलग-अलग रहे, आपस में सटे ना। और धीमे आंच पे, बिल्कुल धीमे आंच पे इसको अच्छे से सेकना रहता है। ब्राउन और डार्क ब्राउन करना है, लाइट ब्राउन करना है, जिसके घर में जैसे पसंद है। हम लोगों के बहुत ज़्यादा लाइट नहीं अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा डार्क भी नहीं, मतलब मीडियम रहता है। तो आपको जैसा कलर पसंद हो, लेकिन धीमे आंच पे बारीक, मतलब दस मिनट लगभग लग जाता है, दस मिनट या सात मिनट, अब उतना एग्जैक्ट घड़ी तो देखे नहीं रहते हैं, तो दस मिनट के लगभग में हो ही जाता होगा। तो अभी देखिए लगभग ब्राउन हो गया है, थोड़ी देर और पका के बस अब निकाल लेंगे इसको। और बहुत जल्दी बन जाता है, बहुत मतलब जल्दी का क्या, जो जैसे Mathri बनाने का लगता है समय, जितना वही बस रोल करके काटने का जो एक्स्ट्रा है इसमें, लेकिन बहुत अच्छा लगता है। टेस्ट भी बहुत अच्छा, तीखा, हल्का मीठा और मसाला, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तभी इसी तरह से दो बार में इतना पूरा हो गया था, क्योंकि तेल थोड़ा ज़्यादा ही डाले थे। तो अभी ये वाला भी ब्राउन हो गया है, इसको भी निकाल लेंगे। अभी पूरा बन गया, देखिए कितना सुंदर लग रहा है, खाने में बहुत टेस्टी होता है।
बहुत आसान और बहुत कम समय में कुछ अलग भी बन जाता है। चलिए फिर इसी के साथ अपने वीडियो का भी एंड करते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।